जय जिनेंद्र, नमस्कार आप सभी को। मैं Dr.Nikita बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। आज बात करेंगे हम दांतों में जम जाने वाले plaque के बारे में, जो एक चिपचिपा सा पदार्थ होता है पीले रंग का, और इसको हटाने में काफ़ी कई बार मुश्किल आ जाती है। घरेलू उपायों से भी इसको हटाया जा सकता है, homeopathic medicine से भी इसको ठीक किया जा सकता है, क्योंकि ये plaque फिर धीरे धीरे Tartar में जमने लगता है और Tartar जो है उसको हटाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। हालांकि वो भी ठीक हो जाता है, लेकिन वो जब बन जाता है तब उसमें थोड़ा समय लगता है। plaque को आप बहुत जल्दी और इजीली हटा सकते हैं। तो इसके बारे में ही हम बातचीत करेंगे कि घरेलू तौर पे आप क्या चीज़ें अपना सकते हैं जिससे कि आपका plaque बिल्कुल हट जाए, दांत जो है बिल्कुल मोतियों जैसे चमकने लगे हैं आपके, और homeopathic medicine में आप क्या ले सकते हैं जिससे आपकी ये जो समस्या है ख़त्म हो जाए। तो दोनों ही चीज़ें जो हैं बहुत इन्फॉर्मेटिव है, आप पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, आप ज़रूर हेल्पफुल रहेगा आपको। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको इसी तरह मिलते रहें। मेरे चैनल पे आपको homeopathic medicine, डाइट, न्यूट्रिशन से रिलेटेड जानकारी मिलती है, साथ ही मैं डिजीज़ के बारे में भी फुल डिस्कस करती हूँ और ऐसे टिप्स देती हूँ जिससे आप बीमारी को इंस्टेंट रिलीफ पा सकें और जड़ से ख़त्म कर सकें। तो चलिए बात करते हैं पहले plaque के बारे में। जो ये plaque है, पहले तो बात कर लेते हैं ये बनता क्यों है आखिर। सबसे पहली चीज़ जो है वो है ओरल हाइजीन। अगर मेंटेन नहीं कर पाते हैं किसी भी रीज़न से तो ये plaque धीरे धीरे जमने लगता है और काफ़ी प्रॉब्लम करने लगता है। दोनों टाइम ब्रश करना ज़रूरी है। ब्रश अगर आप सही लेंगे अपने दांतों के हिसाब से, अगर आपको गम्स की ऑलरेडी प्रॉब्लम है तो आपको हार्ड ब्रश यूज़ नहीं करना है, सॉफ्ट ब्रश यूज़ करना है। और दांतों की कोई प्रॉब्लम नहीं है, अब बिल्कुल फिट एंड फाइन दांत हैं आपके, सिर्फ आपको plaque की प्रॉब्लम है तो आपको मीडियम ब्रश यूज़ करना चाहिए। अगर दोनों टाइम आप ब्रश करते हैं ट्वेल्व आवर्स ट्वेल्व आवर्स के बीच में, तो plaque जमने की जो टेंडेंसी है वैसे ही कम हो जाती है। दूसरा कारण हो सकता है हमेशा कुछ ना कुछ खाते रहना। अगर आप हाइजीन प्रॉपर मेंटेन कर रहे हैं लेकिन आप बार बार माउथ में कुछ ना कुछ डाल लेते हैं, स्ट्रेस की वजह से, एंजाइटी की वजह से, या फ्री होने की वजह से, या फूडी नेचर की वजह से, किसी भी वजह से अगर आप दिन भर कुछ ना कुछ खाते रहते हैं तो क्या होता है कि जो आपके दांत हैं उनमें बैक्टीरियल ग्रोथ बनी रहती है। बार बार आप आ, कुछ भी चीज़ें मुंह में लेते हैं तो बार बार कुल्ला करना भी ज़रूरी है, जिसको बोलते हैं माउथ वॉश करना भी ज़रूरी है। अगर आप नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं बैक्टीरिया वहाँ पे पनप जाते हैं और plaque बन जाता है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी विटामिन डी, कैल्शियम की कमी है तो हो सकता है कि आपके दांत कमज़ोर हो या खुरदरे हो। कमज़ोर होते हैं, खुरदरे होते हैं, दोनों चीज़ों में डिफरेंस होता है। खुरदरे कब होते हैं? जब आपका दांतों का जो इनेमल होता है, इनेमल एक स्मूथ लेयर होती है आपके दांतों पे, एक हार्ड लेयर होती है आपके दांतों पे। अगर आपके दांत कमज़ोर होते हैं या आप कोल्ड ड्रिंक्स या ऐसी चीज़ें बहुत ज़्यादा खाते हैं जिससे आपके इनेमल्स जो हैं वो ख़राब हो जाते हैं, तो क्या होता है कि आपके दांत खुरदरे हो जाते हैं और उस पर कुछ भी जमने की जो टेंडेंसी है वो ज़्यादा हो जाती है और plaque जम जाता है। अगर आपके दांत खुरदरे हैं तो आप ज़रूर से चेक कराइए कि आपके कहीं कैल्शियम, विटामिन डी की डेफिशिएंसी तो नहीं है, या फिर आपने बहुत ज़्यादा फ्लोराइड वाला टूथपेस्ट तो यूज़ नहीं किया या फिर आपके पानी में बहुत ज़्यादा फ्लोराइड तो नहीं। तो ये तो रीज़न हो गया आपके दांत खुरदरे हैं, उसकी वजह से आपके मुँह में या आपके दांतों में plaque जम रहा है इसके बारे में। अब बात करते हैं कि आप क्या कर सकते हैं घर पर ही कि जिससे आपका plaque ऑटोमेटिक ख़त्म हो जाए। तो सबसे पहली जो चीज़ है वो है कोकोनट ऑयल पुलिंग। अगर आप एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल लेते हैं और 10 से 15 ml काफ़ी है, अगर आप लेते हैं माउथ में लेके उसको थोड़ी देर मुंह में घुमाते हैं और फिर वापस स्पिट कर देते हैं, तो क्या होता है कि एक लेयर बन जाती है आपके दांतों पे और गम्स पे और आपकी जो बैक्टीरियल ग्रोथ होती है वो कम हो जाती है। एक चीज़ ये कर सकते हैं। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, अपने दांतों पे एलोवेरा और ग्लिसरीन लगा सकते हैं। ब्रश करने के बाद रात को सोते समय ये आप यूज़ कर सकते हैं। एलोवेरा जेल हल्का सा लगा के या ग्लिसरीन हल्का सा लगा के आप स्पिट कर सकते हैं। एलोवेरा जेल अगर आप खाने वाला लगा रहे हैं, अगर ग्वार पाठे का खाने वाला जेल लगा रहे हैं तो आपको स्पिट करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आपको लगता है कि नहीं ये सही नहीं लग रहा है तो स्पिट कर दीजिए, हल्की सी लेयर उसके ऊपर रहती ही है और वो आपके दांतों को हेल्दी बना के रखने में मदद करती है, आपका plaque को भी हटाती है। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं, बेकिंग सोडा और नींबू जो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है दांतों को साफ करने में, तो उसको कैसे करना चाहिए, यूज़ में लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसका भी हम डिटेल में बात करते हैं। बेकिंग सोडा और नींबू के रस को आप ब्रश में लगा के अपने दांतों पे रगड़ सकते हैं, इससे दांत आपके मोतियों जैसे चमक जाएंगे। लेकिन किस कंडीशन में यूज़ करना चाहिए, किस कंडीशन में नहीं यूज़ करना चाहिए, ये ज़रूर ध्यान लेने देने लायक बात है। क्योंकि अगर आपको दांतों की ऑलरेडी कोई समस्या है, सिर्फ plaque की समस्या नहीं, आपको गम्स में ब्लीडिंग होती है या आपके दांत जो है कमज़ोर है, आपने आरसीटी कराई हुई है, रूट कैनाल कराई हुई है, या कहीं ना कहीं दांतों की कोई भी प्रॉब्लम है, कैविटी बहुत ज़्यादा हो रही है आपको दांतों में, तो आप बिल्कुल भी ये नुस्खा यूज़ में मत लीजिए। बेकिंग सोडा और नींबू वाला कहीं ना कहीं आपके मुंह में छाले उत्पन्न कर सकता है और जिन लोगों को मुंह में छाले बहुत ज़्यादा होते हैं उन लोगों को भी ये चीज़ बिल्कुल यूज़ नहीं करनी चाहिए। सिर्फ plaque की समस्या है तो आप बेकिंग सोडा और नींबू अपने ब्रश पे लगाकर धीरे धीरे दांतों पे लगा सकते हैं, इससे दांत जो है आपके मोतियों जैसे चमक जाएंगे। लेकिन प्रिकॉशंस ज़रूर रखिएगा क्योंकि कुछ लोगों को ये चीज़ सूट नहीं होती है। एक बार आप हल्का सा लगा के देख लीजिए, आपको सूट होता है तो आप ये नुस्खा आजमाइए। आपको डेंटिस्ट के पास जाके अपने दांत साफ कराने की समस्या जो है वो नहीं होगी। और दांत जो साफ कराने की चीज़ है उसके लिए भी मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि अननेसेसरी बार बार जाके अगर आप अपने दांत साफ कराते हैं तो कहीं ना कहीं आप प्रोन हो जाते हैं इन्फेक्शन के, क्योंकि क्या होता है कि कहीं ना कहीं वहाँ पे ब्लीडिंग होती ही है जब आप दांत साफ कराते हैं। और अगर आपको डायबिटीज़ जैसी कोई प्रॉब्लम है या ऑलरेडी आपको हाइजीन मेंटेन नहीं कर पाने के कारण ऑलरेडी कोई जिंजीवाइटिस या पायरे की प्रॉब्लम है, दांत साफ कराते हैं तो टेंडेंसी बढ़ जाती है और ज़्यादा इन्फेक्शन होने की, क्योंकि जब ब्लीडिंग होती है तो वहाँ पे बैक्टीरिया पनपने की चांसेस बढ़ जाती है। तो कोशिश कीजिए कि जब आपको शुरुआती स्टेज में जो प्रॉब्लम है तो वो वहीं ख़त्म कीजिए। घर के छोटे मोटे नुस्खे हों, चाहे होम्योपैथी हो चाहे आयुर्वेद का कोई भी नुस्खा हो, उसी से आप उसको ठीक कर लीजिए, प्रॉब्लम को बढ़ने नहीं दीजिए।
नेक्स्ट अगर हम बात करें कि और आप क्या कर सकते हैं plaque को हटाने के लिए, तो संतरे के छिलके भी बहुत यूजफुल है। संतरे के छिलके में बहुत विटामिन सी होता है, आप इसका पाउडर बना के आप उसको दांतों पे रगड़ सकते हैं, चाहे तो आप संतरे का छिलका भी डायरेक्ट रगड़ सकते हैं, इससे भी आपको plaque को हटाने में बहुत मदद मिलेगी। अगर छोटे बच्चे हैं तो आप ये चीज़ ज़रूर अपना सकते हैं। जो बेकिंग सोडा और नींबू वाला है वो स्किप कीजिएगा। बच्चों के केस में संतरे का छिलका आप यूज़ कर सकते हैं, एलोवेरा जेल और ग्लिसरीन वाला कर सकते हैं, आप कोकोनट ऑयल वाला भी कर सकते हैं। इवन वाइट विनेगर वाला नुस्खा जो है वो भी बहुत अच्छा है। वाइट विनेगर क्या करना है आपको, फाइव एम एल के करीब आपको वाइट विनेगर लेना है और उसको मुंह में डाल के थोड़ी देर घुमाना है और फिर वापस स्पिट कर देना है। इससे भी जो आपका plaque है वो बहुत जल्दी निकलने लगता है। स्टिल मैं वापस यही बात कहूँगी, वाइट विनेगर वाला नुस्खा वो लोग ही यूज़ करें जिनको पहले से कोई जिंजीवाइटिस या पायरिया की कोई प्रॉब्लम नहीं है, ब्लीडिंग नहीं होती है। नहीं तो क्या ये जो वाइट विनेगर है, एप्पल सिडर विनेगर है, ये कहीं ना कहीं आपके दांतों की हेल्थ को कभी-कभी ख़राब करते हैं। जो लोग वजन घटाने के लिए भी white vinegar, apple cider vinegar का यूज़ करते हैं, उनको भी मेरी एक सलाह है कि अगर आप जैसे विनेगर लेते हैं, आप पानी में लेते हैं, फाइव एम एल लेते हैं डेली का, सबसे बेस्ट तरीका यही है कि अगर आप वजन घटा रहे हैं तो फाइव एम एल ही लेते हैं, तो स्ट्रो यूज़ कीजिए। उससे क्या होगा कि आपके जो इनेमल है, दांतों का इनेमल है, वो ख़राब नहीं होगा। नहीं तो ये जो एप्पल सिडर विनेगर या वाइट विनेगर आप जो भी यूज़ करते हैं, डायरेक्ट अगर पानी के साथ पीते हैं तो ये आपके दांतों का इनेमल ख़राब करता है और दांतों में plaque तो हटाएगा लेकिन दांतों का इनेमल ख़राब करेगा। तो अभी जो मैं आपको वाइट विनेगर वाला नुस्खा बता रही हूँ वो भी ऐसा नहीं कि आप बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली कर लें या दो तीन महीने तक करते ही रहें, थोड़ा थोड़ा यूज़ कीजिए और आपको लगता है कि अब plaque हट रहा है, आपके दांत साफ होते जा रहे हैं, तो इसको बहुत ज़्यादा यूज़ मत कीजिए। जो जो मैंने आपको नुस्खे बताए सब थोड़े थोड़े नुस्खे आप अपना सकते हैं अपनी इच्छा के अनुसार, श्रद्धा के अनुसार, जो आपको ठीक लगता है। तो ये आपके कोई साइड इफेक्ट में नहीं देंगे और आपके plaque हट जाएगा। इसके अलावा ब्रश तो आप रोज करते ही हैं, टूथपेस्ट आप यूज़ करते ही हैं, तो आप होम्योपैथी का एक पाउडर है जो आप यूज़ कर सकते हैं, वीजल का। इसके अंदर बहुत सारी दवाइयाँ हैं, जो दवाइयाँ दांतों की अधिकतर प्रॉब्लम में हम होम्योपैथ से देते हैं। तो ये वाला पाउडर डेली बेसिस पे यूज़ कर सकते हैं, ये आपका plaque हटाने में भी मदद करेगा। कोई जिंजीवाइटिस या पायरिया की कोई प्रॉब्लम है तो उसमें भी हेल्पफुल रहेगा। इवन आपको अगर सेंसिटिविटी भी है दांतों की तो उसमें भी ये जो टूथ पाउडर है ये आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। ये आप इसको दिन में दो बार लेके कर सकते हैं, चाहे तो ब्रश से करें चाहे तो फिंगर से करें। अगर आपको प्रॉब्लम ज़्यादा है, जिंजीवाइटिस और पायरिया की प्रॉब्लम है, तो आप सॉफ्ट ब्रश के साथ इसको यूज़ कर सकते हैं और फिंगर के साथ आप करना चाहते हैं कभी तो आप फिंगर के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप सिंपल कुल्ला कर रहे हैं दिन में और पायरिया की या जिंजिवाइटिस की प्रॉब्लम है तो आप फिंगर पे इसको हल्का सा लेके हल्का सा पहले दांतों पे लगा दीजिए, पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद माउथ वॉश कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हम बात करें कि homeopathy medicine आप कौन सी ले सकते हैं तो हेक्ला लावा थ्री एक्स जो है वो plaque को हटाने की, Tartar को हटाने की बहुत अच्छी मेडिसिन है। इसको आप डेली बेसिस पे चार टैबलेट दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम करके ले सकते हैं, अगर छोटी टैबलेट्स है तो। और अगर बड़ी टैबलेट है तो दो दो टैबलेट आपको दिन में तीन बार लेनी है, सुबह दोपहर शाम करके। ये plaque और Tartar को हटाने की रामबाण औषधि है। इसके अलावा अगर आपको plaque या Tartar को नहीं जमने देना है या आपको समस्या है तो आपको किन चीज़ों से दूर रहना है इसके बारे में बात कर लेते हैं। स्पेशली जो शुगर वाली चीज़ें होती है, ये मीठी चीज़ें जो होती है ये आपके दांतों की हेल्थ को बहुत ख़राब करती है और plaque बहुत जल्दी जमाती है। इसके अलावा जो चिपचिपी चीज़ें होती है जैसे चॉकलेट्स वगैरह होती है, जो चिपचिपी होती है, नरम होती है, मिल्क वाली कैंडी होती है, ये कहीं ना कहीं प्रोन कर देती है आपको और ज़्यादा plaque के और Tartar के। तो अगर आपको मीठी चीज़ें खानी है, बच्चों का बच्चे हैं जैसे वो नहीं मानते चॉकलेट्स खानी है, उनको कुछ मीठा खाना है, तो आप कैंडीज़ खा लीजिए। जो चूसने वाली कैंडीज़ होती है वो कम हार्म पहुंचाती है अपेक्षाकृत। अगर नरम कैंडी है, चॉकलेट है या चिपचिपी चीज़ है तो वो ज़्यादा जेली वाली जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा आपके दांतों को नुकसान पहुंचाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो दांतों में जमी रह जाती है और बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को बढ़ा देती है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिए। मैदे से रिलेटेड जो चीज़ें होती है, मैदे की बनी हुई जो चीज़ें होती है उनको कम से कम लें, अवॉइड करिए। जैसे कि ब्रेड है, पिस्ता, पास्ता है, बर्गर है, पिज़्ज़ा है, ये चीज़ें आप कम लीजिए। आटा की जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा यूज़ कीजिए। अगर आप ये सारी चीज़ें लेते भी हैं तो आटा से बनी हुई यूज़ कीजिए। ये आपके जो दांत हैं उनके ओवरऑल हेल्थ को, हेल्थ को अच्छा बनाए रखेंगे, क्योंकि मैदा जो होता है वो बिल्कुल बारीक कण होता है, वो सीमेंट जैसा हो जाता है और कहीं ना कहीं वो आपके दांतों में डिपॉजिट हो जाता है। और जब दांतों की हेल्थ ख़राब होती है तो इसका रिसर्च ये बोलता है कि जब दांतों की हेल्थ ख़राब होती है तो कहीं ना कहीं आपका डाइजेशन अपसेट होता है और वो वापस आपकी हार्ट की हेल्थ को ख़राब करता है। तो दांतों की हेल्थ सही रखना बहुत ज़रूरी है। दांत अच्छे नहीं होंगे तो आप खाना अच्छे से चबा नहीं पाएंगे, डाइजेशन ख़राब होएगा, डाइजेशन ख़राब होगा तो आप हार्ट की हेल्थ जो है उसको भी अच्छी नहीं रख पाएंगे। तो दांतों को सही रखना बहुत ज़रूरी है। तो वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, लाइक शेयर करना ना भूलिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। किसी टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो आप मुझसे कमेंट करके शेयर कर सकते हैं, मैं पूरा ट्राई करूँगी उस टॉपिक पे वीडियो बनाने का। कोई क्वेरी हो आपकी तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।